नमस्कार, आप देख रहे हैं ईच एंड एवरीथिंग चैनल। मैं हूं आपके साथ मनस्वी राज। तो आज हम बात करने वाले हैं पहली ऑब्जेक्ट पेरिजी के बारे में एंड दूसरा apogee के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो गाइस, पेरिजी apogee होता क्या है, हम बेसिकली इस इस वीडियो में इसी चीज़ पे फोकस करेंगे। आप यहाँ पे देखिए, अर्थ है, आसपास एक ऑर्बिट है। ऑर्बिट मून का भी ऑर्बिट हो सकता है, वो एक Satellite का भी ऑर्बिट हो सकता है, किसी भी चीज़ का ऑर्बिट है जो कि धरती के ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से गोल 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 घूम रहा है। ग्रेविटेशनल फोर्स वाली वीडियो भी यूट्यूब पे आ जाएगी, वो भी मैं बताऊंगा कि एग्जैक्टली होता क्या है, किस तरीके से ऑर्बिट एलिप्टिकल ही क्यों होते हैं, तो वो सब चीज़ें हम जानेंगे। खैर अभी तो हम पेरिजी apogee बात कर रहे हैं। देखिए, एलिप्टिकल ऑर्बिट है, मतलब सपोज अर्थ यहाँ इस पोजीशन पर है, तो अर्थ से कभी उस पाथ जो ट्रेजेक्ट्री है, जो ऑर्बिट है, उसमें अगर एक Satellite मूव कर रहा है तो वो कभी पास आ रहा है, कभी दूर आ रहा है। तो something it is like this, एक पॉइंट पे पास, एक पॉइंट पे बहुत फार अवे। तो इस तरीके से not complete circle as an elliptical. तो क्या हो रहा है कि मून जो Satellite है, हमारा नेचुरल Satellite है जो हमारी धरती का चक्कर काट रहा है, वो एक टाइम पे बहुत क्लोज आता है और एक टाइम पे बहुत है, सॉरी, एक टाइम पे बहुत क्लोज आता है अर्थ से, एक टाइम पे बहुत फार अवे हो जाता है। आप देखेंगे इतना क्लोज फिर कभी भी चांद सब मून नहीं आ रहा है, इतना क्लोज जितना अभी यहाँ इस पॉइंट पर है, और इतना फार भी कभी नहीं जा रहा है। तो जो फारदेस्ट पॉइंट है फ्रॉम द अर्थ मून का, उसको हम apogee बता रहे हैं। ज़रूरी नहीं है वो मून हो, वो कोई भी Satellite भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो जो ऑब्जेक्ट का फार द फारदेस्ट पॉइंट है from the earth in the orbit, elliptical orbit, is known as apogee, and the nearest point of the of the object into in the in the orbit is known as perigee. Near point perigee, far point apogee होता है। आप देखेंगे ये डिस्टेंस बहुत स्मॉल है, स्मॉलर है इस डिस्टेंस से, और ये जो डिस्टेंस है ये इससे लार्जर है। आप ये खुद ही देख ले फिगर में जिस तरीके से मैंने बनाया है। तो guys this is the thing कि perigee near point, apogee the farthest point होता है from the earth of a natural satellite in its own orbit, अपने ऑर्बिट में ही ये पॉइंट्स उसके होते हैं। सो गाइज आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल को, कमेंट करिएगा, कोई डाउट रह गया होगा तो मैं सॉर्ट आउट करने की कोशिश करूँगा, एंड शेयर ज़रूर करिएगा। Good bye.